कानपूर शेल्टर हों में 57 सनवास्तियों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव निकलने पे हरकम मचा हुआ है इसमें साथ लड़िकियां प्रेगनेंट पाई गई है जिसमें से पांच की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव है जबकि दो की नेगिटिव आई है मामले में राजनिती भी शुरू हो गई है कॉंग्रेस महासर्ची प्रियंका गांधी की इस से बिहार की मुझाफ़पूर के बालिका ग्रह जैसे केस बताया है वही अब पुलिस इस बात की चानबीन कर रही है कि आखे या करोना केस पहुचा कैसे प्यंका गांधी ने अपने फेस्बुक पर पोस्ट किया है कानपूर के सरकारी बाल संडरक्षन ग्रह में 57 बच्चियों को कोरोना की जांच होने के बाद एक तत्य आया है कि दो बच्चियां गर्वती निकली और एक को एट्स पॉजिटिव निकला है उन्होंने आगे लिखा है कि मुझाफ़पूर बिहार के बालिका ग्रह का पूरा खिस्सा देश के सामने है यूपी में भी देवरियां ऐसे मामले सामने आ चुके हैं ऐसे में इस तरह की घटना सामने आना दिखाता है कि जांचों के नाम पर सब कुछ दबा दिया जाता है लेकिन सरकारी बालसंडरक्षन ग्रहों में बहुती आमाम भी है घटना गट रही है पिछले कई दुनों से बालसंडरक्षन ग्रहों में करोना की टेस्ट किये जा रहे हैं जिनमें से अब तक कुल 171 पॉजिटिव पाये जा चुके हैं इनमें से 57 की उमर 15 से 17 साल की है बाकी 114 लड़किया और 37 करमचारियों को क्वारेंटाइन कर दिया गया है कानपूर पुलिस अब इस तर्थे के चांच कर रही है कि आखिर सनवासनी ग्रहे में कोरोना फैला कैसे शेल्टर होम के अधिकारियों को संदे है कि कोई COVID-19 पॉजिटिव करमचारी इसका सोर्स हो सकता है क्योंकि वह यहां बर्ती लड़कियों को उनके इलाज के लिए अकसर अस्पताल लेकर जाती थी अधिकारियों का ये भी कहना है कि इस महीने छे लड़किया शेल्टर होम आई है जिन में से एक पॉजिटिव पाई गई है महीला आयोग की सदस्ये ने कहा कि बाली का ग्रहे में काफी लड़किया पॉक्सो एक्ट में आती है कम उम्रकी होती है और उन्होंने वहां रखा जाता है जब बच्चियों को हेल्थ अस्पिटाल बेजा गया था तो हमारा स्टाफ भी साथ में गया था तो किसी के टच में आकर संकर्वन पहला होगा राज के बाल ग्रहे में किसी भी पुरुष का जाना वर्जित है वहां पर मेरा स्वय का भी दौर होता रहता है आप लोग इसे अन्यता नहीं ले बता दे कि एक सब्ता पहले कि सन्वास्निय ग्रहे की एक महिला करोना पॉजिटिव पाए गई थी उसके बाद 18 जून को एक साथ 33 महिला की करोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी 19 जून को 16 और सन्वास्नियों में करोना संकर्मन की पुष्टी हुई 20 जून की राज जांच रिपोर्ट में आठ और करोना पॉजिटिव केस सामने आये इस पूरे मामले में कानपूर के स्सपी दिनेश कुमार पी का कहनाय की दोनों लड़कियां शेल्टर हों आने से पहले गर्वरती थी आरोपितों के खिलाप केस दर्श है एक लड़की कानूच तो दूसरी आगरा से आई थी बेवजा मामला को गलत मौड दिया जा रहा था तो आज के लिए बस इतना ही और खबरों के लिए जुड़े लिए हमारे साथ अगर आपको यह वीडियो पसंदा आई तो लाइक जरूर करना और अमेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलना थन्यवारा थन्यवारा